नमस्कार, मैं doctor Gaurav Patel, consultant dermatologist at Aastha Skin and LASER Clinic Ahmedabad के माध्यम से आज आपको aqurea HF cream के बारे में बताऊंगा। Aqurea HF cream gel एक moisturiser, nourishing, protective and repairing cream है। आइए देखते हैं उसको हम यूज़ कहाँ पे करते हैं। सबसे कॉमन इसका इंडिकेशन है फटी एरिया, जो crack feet बोलते हैं, इसमें कॉमनली यूज़ होता है। इसके अलावा भी dry dead skin related condition रहती है, जैसे कि एक्जिमा, psoriasis, कॉर्न, कैलोसिटी, इसमें भी ये क्रीम इस्तेमाल हम कर सकते हैं। स्किन के अलावा जब नाखून में फंगल इन्फेक्शन होता है या इंग्रो नेल होता है या फिर नेल डैमेज होता है तो भी ये क्रीम इस्तेमाल कर सकते हैं। ये क्रीम लगाने से पहले एक बार आप अपने डर्मेटोलॉजिस्ट को कंसल्ट ज़रूर करवाइए। Aqurea HF cream जो है वो 15 ग्राम जार पैक में अवेलेबल है। अजंता फार्मास्यूटिकल्स इनको बनाते हैं। इसका जो मेन कंटेंट्स है वो 40% urea है। इसके अलावा भी इसमें एलोवेरा और टी ट्री ऑयल भी है। इसके अलावा भी जो और ingredients है जिसमें purified water, propylene glycol, light liquid paraffin, alkyl acrylate, cross polymer, dimethicone, glycerine, butylene glycol, xanthan gum and polysorbate 40 भी है। आइए हम देखते हैं कि urea जो है वो काम कैसे करता है। Urea जो है वो नेचुरली भी हमारे स्किन में मॉइस्चराइजर प्रोवाइड करता है। ये एक ह्यूमेक्टेंट बोलते हैं। Urea जो है वो पानी को पकड़ के रखता है और स्किन को मॉइस्चराइज करता है। इसके अलावा भी स्किन पे जो ऑयल होता है उसको भी ये रेगुलेट करता है। Urea की केरेटोलाइटिक एक्टिविटी भी है, उसका मतलब कि जो ड्राई और डेड स्किन होती है उसको रिमूव करता है। इसके अलावा एंटीफंगल एक्टिविटी भी urea की रहती है। अब हम देखते हैं कि इसको कैसे लगाना है। Aqurea HF जो क्रीम है उसको जहाँ पे भी अफेक्टेड एरिया है वहाँ पे दिन में दो बार लगाना है। लगाने से पहले आप अच्छे से जो भी अफेक्टेड स्किन है उसको वॉश कर दीजिए। ये क्रीम के साथ एक एप्लीकेटर आता है, उससे आपको क्रीम को अच्छे से लगाना है। लगाने के बाद जब तक क्रीम अंदर नहीं उतरती उसको आपको मसाज करना है। ये क्रीम को आपको रूम टेम्परेचर पे 25 डिग्री के नीचे रखना है, इसको फ्रीज में नहीं रखना है। जब भी खुला घाव होता है, जिसको ओपन वुंड्स बोलते हैं, तब ये क्रीम को नहीं लगाना है। या कोई स्किन का इन्फेक्शन होता है तभी भी ये क्रीम आपको अवॉइड करनी है। अगर आपको urea से एलर्जी है तो भी आप ये क्रीम मत लगाइए। आइए अब हम देखते हैं कि इसके side effects क्या रहती है। ऐसे तो ये सेफ क्रीम है, लेकिन कई बार इसमें खुजली आती है, जलन होती है या इरिटेशन या चुभन हो सकती है। ऐसी कोई भी side effect होती है तो क्रीम को आपको इमीडिएटली स्टॉप करना है और आपके डर्मेटोलॉजिस्ट को कंसल्ट करना है। जो क्रीम है उसको हम कॉमनली जो crack feet होते हैं, जिसको हम फटी एरिया बोलते हैं, उसमें यूज़ करते हैं।
जब भी आप क्रीम लगाने के बाद सॉक्स पहनेंगे तो रिजल्ट जो है इसका काफ़ी अच्छा मिलेगा और काफ़ी फास्ट मिलेगा। aqurea HF cream के बारे में और भी कोई क्वेरी और क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। ऐसे और भी स्किन और हेयर रिलेटेड इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.